Hello friends, welcome back my YouTube channel. Friends, आज मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करूंगी जिसमें हम बनाएंगे एक से दो साल की बेबी के लिए धोती सलवार। तो फ्रेंड्स, ये मैंने चौकोर कपड़ा लिया है जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर है और मैंने इसको दो पार्ट्स में बिछा रखा है। और इसको बिछाने के बाद अच्छे से मैं आपको इसकी लंबाई बता के और इसका मेज़रमेंट लेके मैं आपको बता देती हूँ। तो इसकी चौड़ाई हमारी सोलह इंच है और इसकी लंबाई भी हमारी सोलह इंच है। मतलब चारों तरफ से हमारा बिल्कुल बराबर सेम मेज़रमेंट में होना चाहिए। और इस तरीके से मैंने इसको दो पार्ट्स में बिछा रखा है, यानी कि मेरे पास दो पार्ट्स है इस कपड़े के। और इस तरीके से इसको बराबर बिछा के दोनों पार्ट्स को, और ये वाला जो हमारा कोना है इस कोने को दूसरे वाले कोने से इस वाले कोने से हमें मिला देना है। इस तरीके से त्रिकोण शेप में हमें इसमें शेप बनाना है, यानी कि बिछा देना है त्रिकोण शेप में इस तरीके से। ये हमारा फोर्थ पार्ट में हो गया है, यानी कि चार लेयर हो गई है इस तरीके से। और अब हमें इसका मेजरमेंट लेना है, तो हमें यहाँ पर इसकी लेंथ है पंद्रह और हमें पूरा टोटल फिक्स हमें सिलाई सिलाई बिठाना है बीस इंच, तो इसलिए यहाँ पर पंद्रह इंच पे। अब नीचे से हमें मोरी पे निशान लगाएंगे चार इंच पे, ये हमारी चार इंच की मोरी रहेगी। ऊपर से हमें आसन पे निशान लगाना है पौने छः इंच पे, आप छः इंच पे ले सकते हैं। और नीचे से हमें विड्थ पे निशान लगाना है डेढ़ इंच पे, आसन पे निशान लगाना है चौड़ाई पे। और इस तरीके से इसको चौकोर करके और इस पे गोलाई लगा देंगे एक इंच से ऊपर की तरफ, इस तरीके से इस पे गोलाई लगा देंगे। इसके बाद हमारा जो ये वाला कोना है इस पे भी हम यहाँ पर एक इंच पे निशान लगाएंगे ऐसे। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे इस कोने की और पूरे इस पार्ट्स की। आसन की हमें कटिंग करनी है और साथ ही इस वाले कोने की भी हमें कटिंग कर लेनी है। और जो हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है या कपड़ा एक्स्ट्रा निकला हुआ है उसकी हम फिनिशिंग कर लेंगे कटिंग करके। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी कटिंग हो गई है। अब जो हमारे आसन यहाँ पर मैं मोहरी पे मैंने निशान लगाया है चार इंच पे, यहाँ पर भी हम एक छोटा सा कट लगाएंगे इस तरीके से, ताकि हम फोल्ड करते टाइम हमें आसानी रहेगी। अब इन दोनों पार्ट्स को हम अलग-अलग कर लेंगे इस तरीके से और दोनों पार्ट्स को इस तरीके से बराबर तय में बिछा देंगे। अब यहाँ पर मैंने इसकी बेल्ट कटिंग करी है, जो बेल्ट भी हमारी दो पार्ट्स में है। बेल्ट की मेरी लंबाई इसमें फोर्टीन यानी कि चौदह इंच इसमें मेरी बेल्ट की लंबाई है और बेल्ट के मेरे पास दो पार्ट्स हैं इस तरीके से।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे दो पार्ट्स हैं। एक पार्ट इस वाले साइड पे और दूसरा पार्ट उस वाली साइड पे, यानी कि हमारे टोटल बेल्ट रहेगी इसमें अट्ठाईस इंच की। अब इस तरीके से इन दोनों पार्ट्स को मिलाते हुए बराबर से और आसन पे सिलाई लगा देंगे। और ये जो साइड में मैंने कट किए थे, इन पर भी हमें इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पर सिलाई लगा के रेडी कर लिया है आसन पे भी, और ये दोनों साइड के जो हमारे कट हैं, इन पर भी मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब इन दोनों को इस तरीके से रखते हुए अंदर की तरफ़ हम इसमें फोल्ड करेंगे। दोनों पार्ट्स को हम अंदर की तरफ़ फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। अब ये जो हमारी बेल्ट थी, जो मैंने दो पार्ट्स में कटिंग की हुई थी, इसको भी मैंने बीच में से सिलाई लगा के इसको रेडी कर लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बीच में से हमारी सिलाई लगी हुई है और इस तरीके से हमारे बीच में पार्ट रहेगा। जो ये वाला पार्ट है, ये आसन वाले पार्ट में इस तरीके से अटैच होगा। अब इन दोनों को इस तरीके से फोल्ड करते हुए बीच में से एक और कट लगाएँगे, जो हमारे दोनों साइड के निशान बन जाएँगे इस तरीके से। जो हमारे दोनों कट है ना, दोनों साइड के, वो इन निशानों पर जो हम चुन्नट लेंगे उस टाइप पे यहाँ पर आएँगे। तो ये वाला जो निशान हमारा इस पे आना चाहिए और जो हमारा आसन का निशान है वो बीच की सिलाई पे आएगा और इधर का जो हमारा निशान है वो इस साइड वाली, साइड वाले कट पे आएगा। तो इसके लिए हम पहले यहाँ पर पिन अप कर लेंगे ताकि हमारे जो गेदर्स हैं, जो हम चुन चुन्नटें इसमें लेंगे वो हमारे बराबर आएगी बिल्कुल। बीच वाला जो आसन है, आसन वाली सिलाई हमें बेल्ट की सिलाई पर ही लेनी है और जो हमारे दोनों साइड के कट थे वो हमारे बेल्ट वाले कट पे ही हमें निशान लगाना है, इस तरीके से इसमें अटैच करना है। अब यहाँ पर हम पिन हटाते हुए इस तरीके से चुन्नट लेंगे। जो हम शुरुआत की जो हम चुन्नट लेंगे उनको हम अपने आगे वाली साइड पे इस तरीके से रखते हुए हमें चुन्नट लेनी है, यानी कि अपने आगे की तरफ़ करते हुए चुन्नट लेनी है। अब यहाँ से जब हम सेफ्टी पिन हटाएँगे वापस तो यहाँ से हम जो हमारा निशान आएगा कट का, वहाँ से हमें अब अपनी तरफ़ से चुन्नट लेनी है। पहले हमने आगे की तरफ़ लिया, अब हमें अपनी तरफ़ से चुन्नट लेनी है इस तरीके से।
अब हमारे यहाँ पर आसन का निशान आते हैं इस तरीके से। यहाँ पे भी हमें वैसे ही सेम वैसे ही जिस फ़र्स्ट वाले पार्ट में वैसे चुन्नट लिए थे, सेम दूसरे वाले पार्ट्स में भी हमें चुन्नट लेने हैं। तो पहले हमें अपनी तरफ़ की साइड से चुन्नट लेने हैं, सेम जैसे उसमें किया था। जहाँ तक हमारा कट का निशान आएगा वहाँ तक हमें अपनी तरफ़ की साइड पे ही चुन्नट लेने हैं। अब यहाँ से हम अपने आगे वाली साइड पे चुन्नट लेंगे। पहले इस पर अपनी तरफ़ लिया था, अब हमें इस पर अब बाहर वाली साइड पे चुन्नट लेने इस तरीके से, और इसके पूरे की हम सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी बेल्ट बन के रेडी हो गई है। चुन्नट मैंने ले इसमें इस तरीके से हमारे चुन्नट आ गए हैं और परफेक्ट के तरीके से आए हैं। और अब हम इस तरीके से मिलाते हुए जो नीचे की तरफ़ हमने मोहरी का निशान है, हमने कट लगाया था, उसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए दोनों पार्ट्स को हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों पार्ट्स को फोल्ड करके इस पर सिलाई लगा दी है। और वह हमारा जो ओपन वाला आसन है और उसको भी हम इस तरीके से मिलाते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको सिलाई लगा के अटैच कर दिया है। साथ ही हमें जो नीचे की ओपन साइड है और उसको इस तरीके से बराबर करते हुए हमें जो हमारा कट का निशान है, आसन का, मोरी का, सॉरी मोरी का जो निशान है, वहीं तक ही हमें इस पर सिलाई लगानी है। और ऊपर से भी हमें बेल्ट को दो इंच फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा देनी है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें बेल्ट को रेडी कर लिया है और यहाँ से मैंने इसमें थोड़ी सी जगह छोड़ी है जो हमें इसमें से इलास्टिक डाल के इसमें इलास्टिक लगानी है। नीचे से भी मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अब यहाँ से हमारे इलास्टिक डालनी है तो एक सेफ्टी पिन की हेल्प से आप इसमें इलास्टिक लगाएँगे। इस तरीके से जितनी भी आपकी कमर हो आप उससे तीन इंच छोटी आपको इलास्टिक लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमें ये जो इलास्टिक के दोनों पार्ट्स हैं, दोनों मुँह है, इस तरीके से दोनों कोनों को मिलाते हुए एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे और बेल्ट को तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सलवार बन के रेडी हो गई है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा गाइस। और अब हम मैं इसको सीधा करके बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर तरीके से हमारी सलवार बन के रेडी हो गई है। सेम इसी तरीके से आप बड़ी साइज़ की भी सलवार इसमें बना सकते हैं। तो इस तरीके से, और मैंने यहाँ पर ये बेल्ट पे बीच में से एक सिलाई डाल दी है ताकि हमारे गेदर्स बिल्कुल इक्वल रहेंगे, सारे एक जगह इकट्ठे ना होंगे। एंड मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।